देखे उक मिस्टी दा ए देड़ा बायो मॉलीक यूस है ए चैप्टर दे तिन बाड ही मेन कार्बो हाइड्रेट अपां कम्प्लीट कर लेया जे ची गलुकोज बड़ेया फ्रुक्टोस बड़ेया राइबोस बड़ेया कार्बो हाइड्रेट दे अगयए हूँ दा ही नूकलीक एसिड है ओभी मेन कार्बो हाइड्रेट दा इपार्ट है ओभी कम्प्लीट हूँ गया प्रोटीन आपां क चुरू कीता है एभी देख दे किन्या कांच कवर हुन दा लास्ट रह जाना विटामिन्स ठीका, बीतामिन्स घखांगे करना के नहीं करना सिंपल ही हुन दावा, भी वितामिन दे नाम याद रखने उना दे κेमिकल नेम की हुन दे या सोर्स की हुन दा उना दे डैफिशन सी दे आढओ केडियां केडियां डिसीस लग सकदे या ठीक है, प्रोटीन आप मां पढ़ दे पहीं, कल्दानों एदे बारे दस्या ही पी एदे जिस सब तो छूटा यूनिट केडा है गा अमाइनो एसिड, एक ते ए याद रखना आप मां, स्मालेस्ट यूनिट एदा है गा वा अमाइनो एसिड, अमाइनो एसिड, होन अमाइनो एसिड जिड़ा वा इनू वैसे केंदे किया प्रॉपरली, अल्फा अमाइनो एसिड, अल्फा अमाइनो एसिड, एदी काल क्लासिफिकेशन आपां पड़ी ही एक ऐसिड अल्फा एक इता है काले नू तानी आपां टिएल नहीं थे लिखना ऐसिड एक हुंदा न्यूट्रेल आपां लास्ट एद्छ लेया, आज आपां अनदर क्लासिफिकेशन 102 जेबिगे, अल्फा अमाइनो एसिड ए है गया दो टाइप दे होर एक हुन दे अजेंचियल अजेंचियल अल्फा अमीनो एसिड अजेंचियल एक हुन देने नौन अजेंचियल अजेंचियल की देने या मतलब है अपना नौन बारों इनटेक करनों लोदननी है की सड़ी बॉडी खोदी तयार कर लेंदी अजेंचियल जेड़े या सड़ी बॉडी देवेक नहीं तयार हुन दे डूनौट सिंथेसाइस इन आवर बॉडी ठीक है, अक्स्टर्नली आपमा इनना नू इन्टेक कर देया बारों आपमा जद्धा मिलक दे विच्चों सानू मेल जान देया मीट दे विच्चों मेल जान देया पी साथी बॉडी नी बढाऊंगी नौन अजैंचियल जेडे या इस सिंथे साइज कार लें दी बॉडी खो दी सिंथे साइज इस इन अवर बॉडी तेता नू फिर सोन लो दस्या गया ही अमाईनो एसिड जेडे ना टोटल ट्वंटी सिक्स हुन देजे जे अपमा नेचर दे वेच गाल करिये टोटल ट्वंटी सिक्स अमाईनो एसिड ब्रेजन ने जिनना विच्छों 20 हुन देया किनना देवेच प्लांट स्वेच ते एनीमल स्वेच जिनना साट्डे वेच ते पेड़ पौद्या वेच वी हुन देजे जेडे शेब आच गे शे हुन दे स्पैशल टिशूस देवेच टोटल ट्वंटी सिक्स हो जान दे न एथे अजैंचियल हुन दे टोटल टैन ते नोन अजैंचियल हुन देने टोटल टैन बाकी दे सिक्स जेडे या वो कोज स्पैशल टिशूस देवेच हुन देने एक वर फिर क्लियर कर देना एनु मैं अमाईनो एसिड क्योंके ना प्यावा क्योंकि दा की फार्मूला हुन दा कार बंदे आले द्वाले चार बॉंड बना देओ एक बंदे लगा हुन दा COOH एक बंदे लगा हुन दा NH2 एथे कोई ना कोई ग्रूप लग सागदा G लेखलो R लेखलो एथे लगा हुन दा H एदे वेच देखो COOH हैगा COOH हुन दा जे कार बॉक्सलिक एसिड कार बॉक्सलिक एसिड एदे वेच NH2 हैगा NH2 हुन दा जे अमाईन किनने ग्रूप ने दो ग्रूप या मेन प्री डोमीनेट केडा करदा सब तो मेन केडा दोना विच्योँ COOH है ए मेन ग्रूप हो गया जेते ए मेन हुन दा एंवी याद रखो जे ए मेन हुदा आपना केडा वर्ड वर्थना ही अमाईन जे ए मेन होंदा एदा नाम चलना ही आपमा वर्ड वर्तना ही अमाइन पर ए मेन ग्रूप नी या एक एडा ग्रूप या सबस्टीटुएंट जे डा सैकिंद नमबर ते होंदा फरस्ट नमबर ते मेन ग्रूप या होई या यह सब्स्टीटुएंट यह ते ए बन जानदा अमाइनू इना क्लियर हो जानदा फिर एदा नाम लिख्या लास ते एसिड ते एनू क्या अमाइनू अमाइनू एसिड अलफा क्यों कहने पए जेस कारबंदे नाल मेन ग्रूप लगा हूंदा अलफा कारबन हूंदा नेक्स्ट कारबन जे इते CH3 लगा हूंदा एक कारबन नू कहना ही बीटा कारबन एतो नेक्स्ट वी जेकर को जे लगा हूंदा इते CH3 लगा हूंदा इनू कहना ही डेल्टा कारबन आ जगाते जो मरजी लाओ इता डेली ता करके इते की लिखता जी जी दा मतलब इते कोई वी ग्रूप लगूगा एनी ग्रूप आज आपा उने की पड़े आवा आपा क्या अलफा अमीनो एसिड दो तरां दे हो और हुन दे एक अजेंचियल जिनना नू साठी बॉड़ी जेडी या ओ सिंथेसाइस नहीं कर सागदी सानू खोद लेने पेने याओ तो किनना तो में उदे सोर्स की या सोर्स केड़े केड़े या मिल्क एक सब तो बेस्ट सोर्स हुन दा जेच सारे तरां दे अमिनो एसिड हो गया एच दास दे दासी होन गे जेड़े सानू चाही दे हूं देया जाँ मीट वगयरा ठीक या एग्जेक्टर आपना लेक देने एदा दी कोई चीज उस्तो बाद जे ए तुभी नहीं लेने एन दी डैफीशेंसी हो जे डैफीशेंसी दे नाट केड़ेड सीजो सग दे डैफीशेंसी केड़ेड सीजो सग दे कवाशी ओकर सुनेया ना कवाशी ओकर हूं हुन दावा जिद्धा बच्चे आ दिया हां विंगी या हो जा दिया डीफॉर्मेशन ओफ बॉन्स ठीक है और सीजो सगदा जे कवाशी ओकर कवाशी ओकर टे एक मरासमस भी हुंदा कोई एद दागे डेसीजो सब्सक्राइए एक लेकल्यों कवाशी ओकर तो तो फिर ओते अपनी बॉडी ने बढ़ाई जाने ठीक है ओदा सोर्स ते ओहु अजैंचियल दी एक एक्जाम्पल भी लेख लेओ वैलीन आई एक्जाम्पल होगी टोटल दास्या ना एक एक्जाम्पल लेख लेने हैं पर एदी लेख लेओ ग्लाइसीन थर्ड क्लासिफिकेशन कर लगें जे पहली क्लासिफिकेशन आची जी ना एसिड बैसी ते न्यूट्राल ते दूसरी की ही अजैंचियल ते नॉन अजैंचियल अपना कंप्लीट ते इनकंप्लीट हेडिंग ला लेओ क्लासिफिकेशन आफ प्रोटीन क्लासिफिकेशन आफ प्रोटीन एकुन देजे कंप्लीट प्रोटीन कंप्लीट प्रोटीन एक हुन देजा इनकंप्लीट प्रोटीन इनकंप्लीट प्रोटीन कंप्लीट प्रोटीन देवेच की होनगे प्रेजेंट प्रेजेंट आल अमाइनो असेड अमाइनो एसेड ही क्या सारे अमाइनो एसेड प्रेजेंट हूं दे ये थे लैक आफ अमाइनो एसेड किसे ना किसे अमाइनो एसेड दी कमी होगी जेस तरह एक्जांपल देखियो वीड कंक जेडी हूं दिया कंक दे बेच जद्धा टोटल 20 या ना है गे 26 या पर अपने बोडी नू किन्ने चाही दे हूं दे 20 20 दे भी चो वीड देवेच किन्ने हूं दे 19 केडा नहीं हूं दा लाइसेन लाइसेन नौट प्रेजेंट है ठीक है एच लाइसेन नहीं हूं दा फिर वीड के स्तरा दा प्रोटीन है गा इनकम्प्लीट येच लाइसेन अमाइनो एसेड नहीं हूं दा जेस प्रोटीन देवेच सारे अमाइनो एसेड ओन उन्नों की कई दा कम्प्लीट ते सब तो वदिया हूं दा मिल्क मिल्क देवेच वीड वीड हूं दे ठीक है ना मिल्क जेड़ा ओच वी देवी अमाइनो एसेड ने ते वीट देवे एक लाइसिन नी हुना ते जी एधी डेफिशेंसी हो जेते कोई ना कोई ड्सीज लग सकता ड्सीज ना पता नी केड़ा लगूगा पर अपाँ केंड़ है नी ना प्रेजन्ट जितना अग्गे अपाँ कैसे पी बहुत जादी बमारी लाग जानी क्वाशियों करो जो मरासमा से इतना दा कोज नी ठीक है कोई ना कोई साथी बॉडी जेड़ी या वो गल्त तरीके ना ब्हेव करूगी जाब बीपी वजू जा कोज ना कोज हो ऊगा ही मोग जिदा की हुन दावा आदेख्यों ही मोगलोबीन जेड़ा एवी एक प्रोटीन ही है हमाई नो ऐसे डिया एदी शेप ऐस्तरां दी हुन दी एदा काम की हुन दा क्यारी करना ओक्सीजन ओक्सीजन ही मोगलोबीन जेड़ा ना प्लाट देवेच हुन देखो जेते एदेवेच मालो ही मोगलोबीन देवेच कोई एक अधा है नहीं है एक अधा प्रोटीन जेड़ा आवा अलफा अमीनो ऐसेड नहीं है गाते एदी शेप ऐस्तरां दी हो जाण दी एदा दी शेप ते एदा एक ही हुपगे सिकल सैल अनाइमिया यह बमारी नू की काई दा सिकल सैल अनाइमिया सुनेया हुआ ना के ते सिकल दा मतलब हुठ जद लाव दातरी नहीं हुण दी जन न अव पठे बगइरा भड़दे ने ते इन्हें होन की करना देखो आ केरी कर दा प्याग हंडड़ परसंट ऑक्सीजन ते इधी शेप विगड़गी इन्हें का टॉक्सीजन केरी करनी दे सानू ब्रीथिंग प्रॉब्लम सोन गया कोजे ठीक है कोज एद दान्देट सीज लग जान दे लगा कोछ पता ना ठीक है बस इनना नू एक-एक पॉइंट के दास्ता पहा है क्योंकि एक्जाम दे वेच नहीं हो नहीं ना किसे ने पुछना कंप्लीट केड़ा इनकंप्लीट केड़ा अजैंचियल केड़ा नौन अजैंचियल केड़ा तानू मेन ओना फाइब्रस दे ग्लोबलर दो तरह दी क्लासिफिकेशन है और बहुत जादा इंपोर्टेंट है फोर मार्क्स में च्वी आ सक दियो चिदा एचो चार नंबर दा आप ये परोणा को सदा ओही डिफ्रेंस आरा पाद है ठीक है मेन एन ना दी नहीं लोडनी है पर चलो साथ इस लेबस या ते एक एक वर्ड इना दा लिखी जाओ देखे हूँ प्रॉपपर्टीज प्रॉपपर्टीज ऑफ अल्फा अमाइनो एसेड अल्फा अमाइनो एसेड सब तो मेन प्रॉपर्टी पहलो कर देया बाकी बाच देखांगे ना दा कलर हुंगा के नहीं हुंगा Soluble हुं दे के नहीं हुं दे सब तो मेल जे दे Chance काफी हुं दे ओन दे ओ है गा Dipolar Nature Dipolar Nature Alpha Amino Acid दा कितना दा Nature हुं दा Dipolar Nature समझे ओ मैं Alpha Amino Acid बढ़ो कार्बन NH2 बढ़ाता COOH बढ़ाता H बढ़ाता जे कर इस जगा थे मैं जील आदे ना कोई ना कोई ग्रूप को उगा इते जेडा मर्जी बदल साकते हैं आद देखियो जेडा थे हैगा COOH COOH ये थे हैगा Acid क्यों Acid केनने पहें आपपा क्योंकि जदो ए टोटदा H नू रिलीज करदा ए किनू रिलीज करदा H नू जेडियां चीचा हाइड्रोजन नू रिलीज करदा उनना नू आपपां की कई दा Acid इनना बताला क्या उतो बाद NH2 NH2 नू मैं की कैसा किता Base Base क्यों केनना प्यां क्योंकि Nitrogen दे उपपर Availability हुन दी Lone Pair दी जिनना कोड Lone Pair हुन दे ने उनना नू की कई दा Base ठीक है जान NH2 दा सबा कितना दावा एनने की करना NH2 ने H नू गेन करना जेड़ा H रिलीजुन दाना एननू गेन करके कीबना लेना NH3 पोजिटिव आ लोन पेर वर्त लेना आ दो चीजां पता लागिया जेड़े H नू बार कड़ दे उनना नू की कई दा Acid जेड़े H नू गेन कर लेंदे उनना नू की कई दा Base Base कई दा Amino Acid देवेच देखो दो में जाने हैगे COOHV हैगा ते NH2V हैगा खुन एननने की करना एदा सबा आवा H नू बार जान देगा ते एदा सबा की है गावा आपने Lone Pair वर्त के H ना Bond बना लें ठीक है एननू पता लग गया एदे लग गे बेस हैगा एनने अपना H एदर पेज दा ते अग्गे जाके की बने है A Carbon उसे तरह Hydrogen उसे तरह एदर कोजवी लगा हो सकदा कोई भी ग्रूप आड़ा H एदे कोल चल गया ते NH किन्ने होगे 3 NH 3 होगे एदे एदा Lone Pair वर्त आगया ते एदे थे Positive 4 जागया एदे विचो H निकल गया ते एदे थे केडा 4 जागया Negative Negative क्यों आया क्योंकि थे Bond ही ना इनना विच ते जदो H जाओगा ते आप पेर बाच जाणा दो लेक्टरोन बाच गये थे इनना ते केडा 4 जाजणा Negative किन्ने चार्ज ने 1 प्लास 1 कंडे थे प्लास 1 कंडे थे माइनस 2 पोल बन गे Dipolar Nature Dipolar Nature ते आज जोवी बन या ए आईन या एदा नाम हुंदा वा Zwitter आईन Zwitter आईन इनना क्लियर हो जान्दा Zwitter आईन बन गया हूँण इथे खास गल की है गी खास गल इथे है गी जिद्दा इननु मैं केना प्याँ आईन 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 किनी तरा दे हूँदे दो तरा दे एक उन्दा कटाइन एक उन्दा अनाईन जे कर आपां गाल करिये Acidic Medium दी मालो आपां कोई Medium Select कर दिया Acidic Medium Acidic Medium ते फिर इन्हे Act करना जे As a Cytain Act as a Cytain कारण किया ते कौई ना कोई Medium लैओ Acidic Medium Acidic Medium दी पचान किया उते हाईडोजन आईन दी मात्राजादा हू scholarship Acidic Medium दी पचान किया पाजित्व चारज जाड़ा की हुँदा कटाइन एनना समझा जान्दा ते जे कर आप आप आंगाल करिये Basic Medium दी basic medium दी ते आ चीज खतमों नी जे एथे plus नी ओना एदर minus रह जाना फिर एने act करना as a a nine ते एक हुंदा वाद जदों एक time दी तरह active नी करदा अनाइन दी तरह active नी करदा उन्हों कई दा iso electronic point ठीक है तीसरा याद राख लेओ iso electronic point एक हुई हुँदा है iso electric point iso electric point ठीक है नाइदर नाइदर बिहेव एस कटाइन नौर बिहेव एस अनाइन लगया पता ठीक है एक पहली प्रापर्टी होगी दूसरी प्रापर्टी बाकी सिंपल ही या ना थे नादर कोई कलर नी हुँदा अमाइनो एसिड जेड या जद्ना प्रोटीन वगयरा वा एन नादर कलर हुँदे हुदा एक ही हुदेने कलर लेस तिन नेचर कितना दा हुदा जे क्रिस्टेलाइन दोत्रा दा नेचर आपका पड़ दे क्रिस्टेलाइन जा अमॉर्फस एना दा नेचर हुदा क्रिस्टेलाइन सॉलेबल हुदे वाटर देवेच प्रोटीन मीन अल्फा अमीनो एसिड फिला आपका वाँगे सारे प्रोटीन नहीं कहँदा देखो जिननेल्स हुद देरा नेर्टइन उन्दा सूनेयाओ क्यटेना क्य parked नेर्टइन हुदे ने ते पानी व से जदों में तुही पाणीना हाहत तो फिर ते थे ताटे नौ खोड के गए बार पार ते बार जितां वहाल वारदैक बार या सैंसरा इं यह अलफा अमीनो एसिड को किया जीडर की। पुर कुई प्रॉपर्टी आपका कह सकते हैं लास्ट क्लासिफिकेशन आगी क्लासिफिकेशन औफ प्रोटिन क्लासिफिकेशन औफ प्रोटिन हो और देड़ी क्लासिफिकेशन करांगे एदी इंपोर्टेंस हूं दी काफी एक बनने लेक लेओ फाइबरस एक बनने लेक लेओ ग्लोगुलर फाइबरस थे ग्लोगुलर देख्यों फाईब़ज दा पहला पॉाइंट किया आ गया एदा लीनियर हुन दाजी लीनियर थ्रेड लाईक सट्रक्चर लीनियर थ्रेड लाईक सट्रक्चर अमाईनो असिड जेडे ना एक लाईन दे व्यच जुडे हुन देया linear thread like structure एस्तरा जिदा आ amino acid होगे कोज एक लाइन देवे चोणगे आप पहली chain होगी amino acids दी amino acid जोणगे ते protein बनुँगा न दूसरी chain होगी कोई एस्तरा एवी एक लाइन देवे चोणगी amino acid amino acid ते ए आपस आपस्ते वे चोणगे होगे यह स्तरा एक केडा bond होगी है इस्तरा जेते आपस देवेच जोड़ जान इको मॉलीकूल देवेच उन्दी इंट्रा इंट्र दा मतलब वक्रे वक्रे जुडेने केडा बॉंड बन दा हाईड्रोजन बॉंड एदा ही दूसरा पॉंड देखेओ एदर पहलो एदा से ट्रक्चर दास दन्ना एदेवेच उन्द अध़ ग्लोबू ल र्यानेक ग्लोब जे दितरा गोड़ जया सफैरिकल पॉली पटाइड चेंज पॉली पेर्टाइड चेंज इस्ते रहों जी आई चेंज आएग गोल जय बन गया फिर दूसरा गोल जय बन जाना एस्ते रह दे चयर्च अलिम आस दी जाना ते ए ना देवे चेस्त्रा किते ना किते हाइड्रोजन बॉंड हुन दा फुन ए एको चेन देवे चेया ए नी है गा ए थे आ वेखो दोने आ चेन वक्री आ चेन वक्री पर आ चेन किते टोट दीत नी ना पई एको चेन नी है एस्त्रा नी है गा पी एक चेन हो रहा आदा दा कोज नी है का ए हाईड्रोजन बोंड है गा जे इंट्रा इनु कैना इंट्र ए हाईड्रोजन बोंड केडा है का वा इंट्रा इंट्रा मोलीकि週लर हाईड्रोजन बोंड इन ना ना कलियर हो जाना ठीक हैं ए देख्यो ए देवेच की हुन दावा एथे त्यान ना समझेओ ए इनसॉलेबल इनवाटर जे इनसॉलेबल इनवाटर जे कर एनू आपपा पाणी देवेच पौने या पाणी आ बॉंड तोड़ी नी सकता जिदना ए देवेच हाइड्रोजन बॉंड हैगा हाइड्रोजन बॉंड ते वाटर जेड़ा वाटर दा के डवल जू किनना हुन दा एटीवन डिसोसियेशन कॉंस्टेंट ए दी वाटर दी ताकत हैगी ए नी जादा एना नू तोड़ सकता ही पर ए बहुत मजबूती ना जुड़े हुन दे पाणी दी ताकते थे कामे नी कर दी वाटर जेड़ा वाटर नौट कैपेबल नौट कैपेबल टू ब्रेक टू ब्रेक दिस बॉंड ए बॉंड टोटदा ही नी ते पाणी वेच कोल देगी एक्साम्पल लेना दी आगी जेड़ा नौड आमें कहाँ दिया है केराटीन केराटीन मसल देवेच मायोसीन मायोसीन हुन दाजे साठे मसल्स देवेच केराटीन साठे हुन दाजे नेल्स वेच हेर वेच सकिन वेच स्किन देवेच विये हुई हुँदा समझा जान्दा ठीक है एदर आज ये एपना कह सकते हैं Soluble in water एपानीच कोल जान देने Soluble in water Soluble in water Because a weak bond हुँदा Due to Due to weak Weak Intramolecular Intramolecular Hydrogen bond Intramolecular hydrogen bond एदी example भी देखियो एदर भी तुहीं लिख सकते कैराटिन एदर कैराटिन क्यों लिखिया देखो जद्दा तुहीं कई आर देखिया हुँदा Normally जे हवा ना होवे सड़े head देव पर जेड़े है एक दुझे ना जुड़े हुँदे ऐस्तरा ए एक दुझे ना जुड़े है हवा एन ना भी चूपास करूगी ए ऐस्तरा हो जान्दे ठीक है हो जान्दे है ना हुणा देखो पहलों की ही एक दुझे ना जुड़े ही काफी सड्रॉंग फोर्स ना भी हवा पास की ती ए फोर्स ब्रेक होगी तोटगी ए थे भी कहराटीन है गा पाणी चुको ले नी या पर जेकर आप आप फोर्स ते तुरू वेखिए फोर्स वीक होगी पहलों जदो जुड़े ने फोर्स सा ट्राओं गया ते केड़े ने ए फाइब्रस जदो हवा पास कार दी जाब पाणी पाऊ वाड़ा देवे जो खिलर जान देने फोर्स वीक होगी ते केड़े बन गे एक ग्लू बूलर ठीक है मैं तांक एंड आपी जादा ना एक्जामपला लिखे फोर्स वीक कीणकी जादा। पानी 3 तीन आ पास केड़े लिए ऊद्र एंड एक्जामपल बूलिएैं लोगिंग निए थी के कर लो तो स्टेबल हूं दे थर्ड पॉइंट एक लिखना लेकले उ आस्टेबल जी स्टेबल दे दुज्ज्य आनस्टेबल जी थर्ड लिखना लिख लो एतरले स्टेबल ते दूसरे अनस्टेबल कालदा देने चैप्टर हो चलोगा नेक्स तो करांगे कोई नावा